Namaskar friends, online tech सब कुछ हिंदी में एक बार फिर से आपका स्वागत है। लाल से लिखे सब्सक्राइब बटन को क्लिक कर लें और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें।
चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं S B I C S P में हम अपने Commission को कैसे इंक्रीज करें, उसी के बारे में पूरा विस्तार पूर्वक इस वीडियो में बात करने वाले हैं। जैसा कि आपको पता होगा, अगर S B I C S P में कुछ बातों को ध्यान में रख करके हम प्रॉपर वे में अगर वर्क करें तो अपने Commission को हम जो है 2000 से लेकर के 3000 तक का अपना जो है Commission को हम इंक्रीज कर सकते हैं। उसी के बारे में पूरा डिटेल्स में इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप हमारे इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो वीडियो के नीचे लाल से लिखे सब्सक्राइब बटन को क्लिक करके इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, ताकि S B I C S P से रिलेटिव या बैंकिंग से रिलेटिव कोई भी अपडेट आती है तो मैं समय समय पर इस चैनल पे अपलोड करता रहता हूँ। ये हम बात कर रहे थे S B I C S P के Commission को इंक्रीज करने के बारे में। तो यहाँ पे हम दिन भर में बहुत सारा जो है ट्रांजैक्शन अपने CSP पोर्टल पे करते हैं। तो यहाँ पे अगर आप जो भी ए ई पी एस से ट्रांजैक्शन करते हैं तो यहाँ पे अगर जो भी आपको खाली टाइम मिले, अगर कोई कस्टमर आता है कि उसका जो है बैलेंस इंक्वायरी करना है, तो यहाँ पे आप जो है मिनी स्टेटमेंट आप ज़रूर प्रिंट करें, यानी कि ज़रूर देखें, क्योंकि उससे भी जो है हमारा Commission ऐड हो रहा है। यहाँ पे आपको हमने पहले भी बता चुका है, तो आप ये सोच रहे होंगे कि ये कौन सी नई चीज़ है। तो यहाँ पे हम बहुत सारे जो ऐसे अवसर आते हैं जिस पे कि हम जो है एक्स्ट्रा जो है Commission ऐड कर सकते हैं। सपोज दैट अगर कोई भी कस्टमर आता है तीन हज़ार के विड्रॉल के लिए, तो वहाँ पे हम डायरेक्टली जो है उसका तीन हज़ार विड्रॉल कर देते हैं। लेकिन विड्रॉल करने के बाद उसका जो है मिनी स्टेटमेंट आप एक बार ज़रूर चेक कर लें, जिससे कि आपका टू रुपीज़ का एडिशनल जो है बेनिफिट हो जाता है। तो मेरा कहने का मतलब है, जितना भी अगर आपके खाली टाइम अगर मिलता है उस समय आप किसी भी कस्टमर का अगर ट्रांजैक्शन कर रहे हैं ए पी एस के थ्रू, आधार के थ्रू, तो उसका मिनी स्टेटमेंट आप ज़रूर प्रिंट करें, क्योंकि वो टू रुपीज़ का जो है एडिशनल उसमें बेनिफिट मिल जाता है। और सेकेंड चीज़ की अगर हम बात करें पासबुक प्रिंटर की, तो यहाँ पे आप जो है पासबुक प्रिंटर अगर आपके पास है तो बहुत सारे लोग सोचते हैं कि कस्टमर का जो है भीड़ हो जाता है, इस वजह से जो है उनका जो है ट्रांजैक्शन करके हटा देते हैं, उसका पासबुक प्रिंट नहीं करते हैं। तो इस वजह से भी जो है आपको वहाँ पे तीन या साढ़े तीन रुपये का जो है नुकसान हो जाता है। तो इन छोटी-छोटी बातों को आप जो है जिस भी कस्टमर का आप ट्रांजैक्शन करें उसका पासबुक ज़रूर प्रिंट करें, क्योंकि यहाँ पे अगर आप प्रिंट करेंगे तो यहाँ पे भी आपको तीन से चार रुपये का जो है एडिशनल बेनिफिट मिल जाता है पासबुक प्रिंटर पे। तो ये दो चीज़ों पे आप ध्यान रख करके अगर छोटी-छोटी बातों को Commission को ध्यान में रखते हुए अगर आप CSP में अगर वर्क करेंगे तो आपका जो है इजीली जो है Commission ज़रूर इंक्रीज होगा। यहाँ पे जो नई नए नया अपडेट में जो है मिनी स्टेटमेंट भी अच्छा खासा शो होने लगा है, यानी कि कोई भी कस्टमर अगर आपके पास मिनी स्टेटमेंट चेक कराता है आधार से, चाहे वो किसी भी बैंक का हो, कुछ बैंकों का छोड़कर यहाँ मिनी स्टेटमेंट भी बिल्कुल एग्जैक्ट शो हो रहा है। तो यहाँ पे उस जो है कस्टमर भी इससे जो है संतुष्ट हो जाता है। अगर कोई भी अदर भी बैंक का है, अगर उसका मिनी स्टेटमेंट आप चेक करके उसका कुछ अगर डिटेल्स बताएंगे कि आपने इस तारीख को डेबिट किया था, इस तारीख को क्रेडिट हुआ था, तो उससे कस्टमर भी क्या होता है कि संतुष्ट हो जाता है। तो इस तरह से जो है आप छोटा-छोटा जो है छोटी-छोटी बातों को अगर आप ध्यान में रखते हुए अगर आप CSP पोर्टल पे वर्क करेंगे तो आपका ईजिली जो है दो तीन हज़ार ज़रूर आपका इंक्रीज हो जाएगा। और पासबुक जो है कस्टमर का अगर प्रिंट करते रहेंगे, इससे भी जो है एडिशनल बेनिफिट आपको दो तीन रुपये का जो भी Commission बनता है पासबुक प्रिंटर पे वो मिलता रहेगा और दो तीन चार हज़ार जो है आपका Commission ज़रूर इंक्रीज हो जाएगा। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और इस चैनल में पहली बार आए हैं तो वीडियो के नीचे लाल से लिखे सब्सक्राइब बटन को क्लिक करके इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, ताकि S B I C S P से रिलेटिव या बैंकिंग से रिलेटिव कोई भी अपडेट आती है तो मैं समय समय पर इस चैनल पे अपलोड करता रहता हूँ। तब तक के लिए thank you, धन्यवाद। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में इसी तरह के महत्वपूर्ण अपडेट के साथ।